हेलो एवरीवन, स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में आर्मी बेलफेर एजुकेशन सुसाइटी की तरफ से आर्मी पबलिक स्कूल से सिख्षक भरती का नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है पर्मनेंट वेकेंसी आई है, सेलरी इसमें 35,723 जो है इसमें सेलरी दी गई है और इसके साथ में जो है DA, HRA, as per AWES rules के according रहने वाले हैं AWES यानि की आर्मी बेलफेर एजुकेशन सुसाइटी की दरफ से तो चलिए देख लेते हैं जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आविधन कर सकते हैं कैसे आविधन करना है, पूरा प्रॉसेस जो है मैं आप लोगों को बताऊंगी अन्त तक बने रहें वीडियो के, सबसे पहले जो है ओफिशल वेबसाइट पर आना है आर्मी वेलफेर एजुकेशन सुसाइटी ठीक है और इसमें जो है यहां पर लेफ्ट साइड में वेकेंसी आपको नजर आएगी जितने भी राज्यों की वेकेंसी जारी होती है आर्मी पॉब्लिक स्कूल में तो यही पर आप लोगों को वेकेंसी देखनी होती है अब चलिए देख लेते हैं इसमें वेकेंसी किस राज्यों की है तो आर्मी पॉब्लिक स्कूल नहरू रोड लखनौ केंट उतर प्रदेश से यह वेकेंसी है हेड मास्टर एंड हैड मिस्ट्रेस का रेगुलर पद्ध है सबसे अच्छी बात क्या है कि इसमें बेड, मेड, बेड, डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन वाले अपलाए कर सकते हैं तो यहाँ पर देखें आप application are invited from eligible candidate for the post of headmaster and headmistress in primary wing of army public school नहरू रोड लखनौ केंट ग्रेजुएशन आपकी 50% marks होनी चाहिए आपने साथ में B.A.D. करा है या फिर आपने M.A.D. किया है या B.L.A.D. किया है या Diploma Elementary Education में किया है ठीक है यह qualification है अनुवब इसमें बिल्कुल चाहिए headmaster, headmistress का पद है तो कम से कम 5 साल का अनुवब आपका primary teachers के पद पर रहा हो CBSC recognized school में किसी भी उसके बाद देखें seated आपका qualify होना चाहिए और army public school में जाने के लिए AWES हर साल Army Welfare Education Society की तरफ से हर साल जो है vacancy जारी होती है, एक test होता है जैसे की केंद्र विध्याले में जाने के लिए seated आपका clear करना जरूरी है ऐसे ही army school में जाने के लिए online screening test होता है, एक scorecard आपको दे दिया जाता है इसके base पर आप पूरे भारत में किसी भी army public school में जाने के लिए eligible हैं के वल interview के base पर permanent post जब भी आती है, आप लोग selection पास सकते हैं साथ में जो है IT या computer literate, आप लोग पास computer की knowledge होनी चाहिए, certificate नहीं माग रहे हैं ओमर इसमें 55 साल है, 57 यर रहेगी, जो पहले से ही army public school में पढ़ाएं हैं कभी भी, कहीं पर भी, उनके लिए next देखें, selection criteria क्या रहेगा, तो आप लोग जो है, scorecard आपके पास है, online screening test आपने clear किया है तो selection जो है केवल आपकी qualification में, आपके अंकों के अधार पर, अनुभव के अधार पर और interview के base पर होगा, ठीक है, only shortlisted candidate will be call for interview interview के लिए, जिनको shortlisted करेंगे ये, तो उनको बुलाएंगे, अब सभी को बुलाना तो संभव नहीं होता है, जिनकी qualification में अच्छे marks रहेंगे, अनुभव जिनका ज़्यादा होगा venue of interview, date and time will be intimated letter, तो letter जारी होगा, तब आप लोगों को बताया जाएगा, कि interview के लिए आपको कहां आना है, फिलाल आपको क्या करना है, apply करने के लिए, salary हाँ पर देखें, basic पे 35,723, साथ में DAHRA, तो ये fix ही रहता है, AWES के rules के according, ठीक है, salary काफी अच्छी मिलेगी, अभी कै से apply करना है, तो आप लोगों को official website पर जाना है, awesindia.com, और application form लेना है, print निकालना है, demand draft 250 रूपीज का आपको बनाना है, army public school, नहरू रोट, लखनौ के नाम से किसी भी bank में आप चले जाएं, या फिर post office में भी आप जाएंगे, तो भी बन जाएगा, और आपके जितने भ पात से लेकर, MAD, BAD तक के, ठीक है, और experience certificate, सबकी photocopy लेना है, speed post या फिर खुद स्कूल में जाकर भी submit करवा सकते हैं, address यह रहा, army public school, नहरू रोड, लखनौ केंट, UP, पिनकौर 226002, 11 सितंबर तक ही जो आप आविदन कर पाएंगे, तो आपके पास 3-4 दिन है, अगर अप अप्लाइ करने के इच्छुक हैं, तो 11 सितंबर से पहले पहले जो है, आप लोग आविदन कर सकते हैं, ठीक है, speed post करेंगे, तो 3 दिन में पहुच ही जाता है, यह application form है, नीचे ही इसके दिया हुआ है, आप लोग इसे print out कर लेंगे, ठीक है, फिल करना है, और यह अग पूल में ही जाकर आप लोग समिट करवा सकते हैं, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वेकेंसी के साथ और अच्छी वेकेंसी आएगी, जिस भी राज्य की बिलकुल आप लोगों को बताई जाएगी, ठैंक यू